और राहुल बाबा कान खोलकर सुन लो, और सब रूम वालों आप भी टिकट करा लो। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को अयोध्या में गगनचुंबी Ram Mandir वहां पर आपको तैयार मिलेगा।
केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने गुरुवार को ऐलान किया है कि अयोध्या में भगवान राम का मंदिर एक जनवरी दो हज़ार चौबीस तक बनकर तैयार हो जाएगा। त्रिपुरा में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित करते हुए Amit Shah ने कहा, राहुल बाबा सुन लीजिए कि एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को विशाल Ram Mandir बनकर तैयार हो जाएगा। गौरतलब है कि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में Ram Mandir का उद्घाटन बीजेपी के लिए मील का पत्थर साबित हो सकता है। Amit Shah ने कहा कि कांग्रेस ने अदालत में Ram Mandir के निर्माण में बाधा डाली। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Ram Mandir के निर्माण कार्य की आधारशिला रखी थी। Ram Mandir के नक्शे के मुताबिक मंदिर के भूतल पर एक सौ साठ स्तंभ, पहली मंजिल पर एक सौ बत्तीस स्तंभ और दूसरी मंजिल पर चौहत्तर स्तंभ होंगे। इसके अलावा मंदिर में पांच मंडप होंगे और मंदिर परिसर में एक तीर्थ यात्रा सुविधा केंद्र, म्यूजियम, रिसर्च सेंटर, ऑडिटोरियम, प्रशासनिक भवन और मैदान में पुजारियों के लिए कमरे होंगे। मैदान के ऐतिहासिक उद्घाटन के मौके पर देश विदेश से लाखों श्रद्धालुओं के आने की उम्मीद है। बताते चलें कि उन्नीस सौ नब्बे में बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्णा आडवाणी की रथ यात्रा के साथ अयोध्या में Ram Mandir की मांग जन आंदोलन में तब्दील हो गई थी। Ram Mandir आंदोलन ने ही बीजेपी को देश के केंद्रीय राजनीति में पहुंचाया। उन्नीस सौ बयानवे में सोलहवीं शताब्दी के मुगल सम्राट बाबर द्वारा बनाई गई बाबरी मस्जिद को कार सेवकों द्वारा तोड़ दिया गया, जिससे कई लोग भगवान राम का जन्म स्थान मानते हैं। लंबी कानूनी लड़ाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी उस जगह को भगवान राम का जन्म स्थान माना, जहां अब Ram Mandir का निर्माण हो रहा है। Bureau report, Paryavaran post.
Subscribe करें Paryavaran Post.